हेलो गाइज, नमस्ते। जो अपना विलयन चैप्टर चल रहा है गाइज, उसमें अपन बात कर रहे हैं अभ्यास प्रश्न की, और अपन ने लिया है अभ्यास प्रश्न 2.38। अब ये कह रहा है कि संगठनों के संपूर्ण परास में बेंजीन तथा टॉलुइन आदर्श विलयन बनाते हैं। 300 केल्विन पर शुद्ध बेंजीन तथा टॉलुइन का वाष्प दाब क्रमशः 50.71 mm ऑफ Hg तथा 32.06 mm ऑफ Hg है। यदि 80 ग्राम बेंजीन को 100 ग्राम टॉलुइन में मिलाया जाए तो वाष्प अवस्था में उपस्थित बेंजीन के मोल अंश परिकलित कीजिए। तो गाइस सबसे पहले तो अपन को इस प्रश्न में क्या क्या दे रखा है, तो एक तो अपन को दे रखा है बेंजीन और टॉलुइन के शुद्ध अवस्था में वाष्प दाब, तो अपन लिख रहे हैं बेंजीन का शुद्ध अवस्था में वाष्प दाब। अब शुद्ध अवस्था में वाष्प दाब तो उसको अपन लिखते हैं P और ऊपर क्या जाता है जीरो। अब बेंजीन का इसलिए अपन लिख देते हैं B। तो ये है आपके कितना पचास पॉइंट इकहत्तर एम एम ऑफ Hg। और दूसरा है आपके टॉलुइन का, तो अपन लिखते हैं टॉलुइन का शुद्ध अवस्था में वाष्प दाब, तो ये हो जाएगा आपके P zero और किसके लिए, टॉलुइन के लिए, तो ये हो जाएगा आपके T, ठीक है। और इसका मान दे रखा आपको बत्तीस पॉइंट जीरो छः एम एम ऑफ Hg। फिर आपको दे रखा है यदि 80 ग्राम बेंजीन को 100 ग्राम टॉलुइन में मिलाया जाए, मतलब बेंजीन और टॉलुइन के द्रव्यमान, तो अपन लिख रहे हैं बेंजीन का द्रव्यमान, बेंजीन का द्रव्यमान, तो इसको अपन प्रदर्शित करते हैं W बेंजीन बोले तो B से, तो ये कितना है आपके 80 ग्राम। और फिर है आपके टॉलुइन, तो टॉलुइन का द्रव्यमान, तो इसको अपन प्रदर्शित करेंगे डब्ल्यू टी से, और वो है आपके 100 ग्राम। अब आपको ज्ञात क्या करना है, वाष्प अवस्था में उपस्थित बेंजीन के मोल अंश, मतलब आपको बेंजीन के मोल अंश निकालने हैं। तो अपन यहाँ बात कर रहे हैं बेंजीन के मोल अंश, बेंजीन के मोल अंश, ठीक है। अब साथ में अपन को लिखना है वाष्प अवस्था, कि अपन को मोल अंश तो निकालना है, लेकिन किसमें निकालना है, वाष्प अवस्था में। अब गाइज यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखने की बात है, ठीक है। इसमें जो मोल अंश पूछा है वो वाष्प अवस्था में पूछा। अब कैसे, थोड़ा सा समझो इसको। देखो गाइज, मान लो अपने पास ये क्या है, कोई एक पात्र है, ठीक है। इसके अंदर अपन ने क्या करा, मान लो ये बेंजीन मिला दिया, ठीक है, और ये अपन ने क्या कर दिया, टोलुइन मिला दिया। तो जो आपके नीले कलर से है वो तो है टोलुइन, और जो आपके लाल कलर से है वो है आपके बेंजीन, ठीक है। तो आपके बेंजीन और टोलुइन ये अभी हैं कैसी अवस्था में, विलयन अवस्था में, ठीक है। तो अगर ये विलयन अवस्था में, तो इस अवस्था में इनका जो मोल अंश होता है उसको अपन प्रदर्शित करते हैं एक्स बी या फिर एक्स टी से। अब आपके यही बेंजीन क्या होता है, वाष्प अवस्था में चेंज होता है, मतलब यहाँ पर अब ये वाष्प अवस्था में आ गया। और ऐसे कैसे जो आपके टोलुइन है वो टोलुइन भी क्या हो जाएगा, वाष्प अवस्था में आ जाएगा, ठीक है। तो आपके यहाँ पर ब्लू कलर से तो क्या हो गया टोलुइन, और रेड कलर से क्या हो गया आपके ये बेंजीन, ठीक है। अब आपके ये हैं वाष्प अवस्था में, और वाष्प अवस्था में भी इनका क्या मिलता है, आपके मोल बीन मिलता है। इस कंडीशन में यहाँ पर जो मोल बीन है उसको अपन गाइस प्रदर्शित करते हैं वाई से, ठीक है। तो मोल बीन अगर आपको बेंजीन का निकालना है तो उसको क्या बोलेंगे, वाई बी बोलेंगे। तो एक्चुअली आपके बेंजीन के मोल अंश निकालना है कैसी अवस्था में, वाष्प अवस्था में, इसलिए अपन यहाँ क्या लिखेंगे कि आपको क्या करना है, वाई बी निकालना है, ठीक है। तो आपको कंसेप्ट समझ में आ गया कि आपको क्या करना है, वाष्प अवस्था में मोल अंश या मोल बीन निकालना है। अब ये कैसे निकालेंगे, तो देखो, तो गाइज जब भी आपको क्या करना होता है कि वाष्प अवस्था में आपको मोल अंश या मोल बीन निकालना होता है, तो अपन यहाँ पर सिद्धांत काम लेंगे डॉल्टन का आंशिक सिद्धांत, ठीक है। तो अपन लिख रहे हैं डॉल्टन के आंशिक वाष्प दाब के सिद्धांत से, ठीक है। अब डॉल्टन के आंशिक वाष्प दाब के सिद्धांत से आपको एक सूत्र मिलता है, वो सूत्र ये मिलता है P बराबर Y और यहाँ पर आपके वापस लिखा जाएगा P। तो देखो अब जो यहाँ पर P लिख रहे हैं वो P है आपके P टोटल, P क्या है, P total. यहाँ पर जो Y है वो Y क्या है आपके मोल अंश है, कैसी अवस्था में, वाष्प अवस्था में। अब गाइज अपन को किसका निकालना है, बेंजीन का, इसलिए यहाँ पर लिखेंगे Y बेंजीन, और ये जो P है ये P लिखा जाएगा PB। अब ये जो P है ये PB क्या है आपके बेंजीन का आंशिक वाष्प दाब, ये क्या है बेंजीन का आंशिक वाष्प दाब। तो गाइज अपन यहाँ लिख देते हैं कि यहाँ पर जो PB है वो तो क्या है बेंजीन का आंशिक वाष्प दाब। क्लियर हो गई बात। अब गाइज अपन को क्या करना है, यहाँ पर वाई बी निकालना है। तो वाई बी निकालने के लिए एक तो आपको चाहिए पी टोटल और एक चाहिए आपको पी बी। अब ये कैसे निकलेगा, तो गाइज देखो अगर हम बात करें पी बी की, तो पी बी को अब कैसे ज्ञात करेंगे, तो उसके लिए अपन काम में लेंगे राउल्ट नियम। तो अब अपन क्या बोलते हैं, राउल्ट नियम से, राउल्ट नियम से। अब राउल्ट नियम से अपन क्या लिख रहे हैं कि आपके पी बी बराबर, पी बी बराबर इसका सूत्र क्या होगा, P B zero X B. और ऐसे कैसे अगर अपन को निकालना है पी टॉलुइन, तो पी टी बराबर, तो ये हो जाएगा P T zero X toluene. अब आपको कहोगे सर पी टी का आपने काम में क्यों लिया, तो देखो पी टी अपन के काम आएगा। क्यों काम आएगा, क्योंकि अपन को यहाँ पर पी टोटल भी निकालना है। और पी टोटल बराबर क्या होता है, तो देखो पी टोटल बराबर आपके होता है P B plus P T, मतलब आंशिक वाष्प दाब बेंजीन का प्लस आंशिक वाष्प दाब टोलुइन का। तो आपको टोलुइन का आंशिक वाष्प दाब निकालना ही पड़ेगा। तो इसी सूत्र को अपन ऐसे लिख सकते हैं कि पी टोटल बराबर, अब पी बी क्या होता है, ये रहा P B zero X B plus P T क्या होता है आपके <coughs> P T zero X T. तो एक तो आपको ये सूत्र काम में लेना पड़ेगा। तो इस सूत्र से आपको निकलेगा पी टोटल, और इसी के अंदर आपको क्या मिल जाएगा, पी बी का मान भी मिल जाएगा। तो ये मिल गया, ये मिल गया, तो यहाँ से आपको वाई भी मिल जाएगा, ठीक है ना। तो अब आप गाइस देखो प्रश्न में आपके पी बी जीरो और पी टी जीरो दे रखा है, ठीक है। तो अब आपको पहले निकालना है एक्स बी और एक्स टी, बोले तो आपको मोल अंश निकालना है बेंजीन का, किसमें, विलयन में, ठीक है। तो अपन सबसे पहले बात करते हैं एक्स बी की। अब एक्स बी क्या होता है, तो गाइस देखो एक्स बी बराबर होता है एन बी बटा N B plus N T. मतलब आपको <clears throat> क्या करना है, बेंजीन का मोल अंश निकालना है कैसी अवस्था में, विलयन अवस्था में। तो आपके क्या होगा, बेंजीन के मोलों की संख्या बटा बेंजीन के मोलों की संख्या प्लस टोलुइन के मोलों की संख्या। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले एन बी बोले तो बेंजीन के मोलों की संख्या निकालनी है। अब बेंजीन के मोलों की संख्या कैसे निकालेंगे, तो देखो अब सबसे पहले अपन बात करते हैं <laughs> एन बी की। तो देखो एन बी बराबर मोलों की संख्या का सूत्र होता है, खाली मोल का सूत्र होता है द्रव्यमान बटा आपके अणुभार। तो यहाँ पर बेंजीन का निकालना है तो अपन क्या लिखेंगे, बेंजीन का द्रव्यमान, बेंजीन का द्रव्यमान बटा बेंजीन का अणुभार। अब गाइज आपको प्रश्न में बेंजीन का द्रव्यमान तो दे रखा है, ये देखो बेंजीन का द्रव्यमान तो आपको दे रखा है। अब बेंजीन का अणुभार पता नहीं है तो अपन बेंजीन का अणुभार निकालेंगे। तो अपन यहाँ साइड में लिखा देते हैं बेंजीन का अणुभार। अब अणुभार निकलता है उसके अणुसूत्र से, तो बेंजीन का अणुसूत्र क्या होता है, बेंजीन का अणुसूत्र तो गाइस वो होता है आपके सी सिक्स और एच सिक्स, ठीक है। तो इसमें कार्बन कितना है, बारह है, तो सॉरी कार्बन का परमाणु भार कितना होता है, बारह, और इसमें कितने कार्बन काम आ रहे हैं, छः, तो छः को क्या करेंगे, बारह से गुणा, प्लस हाइड्रोजन के एक परमाणु का परमाणु भार होता है एक, और इसमें कितने काम आ रहे हैं, छः, इसलिए ये तो बहत्तर प्लस छः बराबर कितना हो जाएगा, इठहत्तर, और क्या मिलेगा, ग्राम मोल इनवर्स। तो आपको बेंजीन का अणुभार मिल गया। अब रखो यहाँ पर मान एन बी बराबर, तो बेंजीन का द्रव्यमान कितना है आपके अस्सी बटा आपके बेंजीन का अणुभार वो है इठहत्तर। तो गाइज अपन क्या करेंगे, अस्सी में इठहत्तर का भाग देंगे तो अपन को यहाँ पर उत्तर मिलेगा एक पॉइंट जीरो दो छः मोल। तो यहाँ मिल रहा है आपके एक पॉइंट जीरो दो छः आपके मोल, ठीक है। तो ये तो मिल गया आपके <coughs> एन बी के लिए। अब अपन निकालेंगे एन टी। तो देखो एन टी, एन टी बराबर बोले तो टोलुइन के मोलों की संख्या, तो वापस वही टोलुइन का द्रव्यमान बोले तो डब्ल्यू टी बटा टोलुइन का अणुभार, तो अपन क्या लिखेंगे, अणुभार किसका, एम और किसका, टोलुइन का। तो देखो टोलुइन का आपको यहाँ पर दे रखा है सौ ग्राम, टोलुइन का द्रव्यमान कितना है सौ ग्राम बटा, अब आपको निकालना है टोलुइन का अणुभार, तो टोलुइन का अणुभार अपन साइड में निकालते हैं। तो देखो टोलुइन का अणुसूत्र, टोलुइन का अणुसूत्र, तो गाइज टोलुइन का अणुसूत्र यह होता है सी सिक्स एच फाइव और उससे क्या जुड़ा हुआ है आपके सी एच थ्री, ठीक है। ये आपके क्या होता है, टोलुइन का अणुसूत्र होता है। अब यहाँ से कैसे निकलेगा, देखो सी सिक्स छः ये और एक ये, तो कार्बन कितने हैं सात, तो गाइज एक कार्बन का होता है बारह, तो यहाँ पर सात कार्बन का क्या हो जाएगा गुणा सात, प्लस एक हाइड्रोजन का होता है आपके एक, यहाँ पर पाँच और तीन कितने हैं आठ, तो इसको क्या करेंगे आठ से गुणा कर देंगे, तो आपके क्या हो जाएगा चौरासी प्लस आठ बराबर क्या मिल गया बाराणु, ठीक है। तो यहाँ पर अपन लिख देंगे ये बाराणु। तो गाइज सौ में अपन क्या करेंगे बाराणु का भाग देंगे, तो अपन को उत्तर मिलेगा एक पॉइंट जीरो आठ सात, तो अपन लिख रहे हैं एक पॉइंट जीरो आठ सात आपके मोल। तो गाइज देखो अब आपके एन बी और एन टी मिल गया, तो सबसे पहले अपन निकालते हैं एक्स बी, तो एक्स बी बराबर एक्स बी बराबर एन बी बटा N B plus N T, तो बराबर एन बी का मान कितना है आपके एक पॉइंट जीरो दो छः बटा एन बी वापस एक पॉइंट जीरो दो छः प्लस एक पॉइंट जीरो आठ सात बराबर। तो गाइज यहाँ पर अपन क्या करेंगे, जोड़ बाकी गुणा भाग करेंगे तो आपको यहाँ पर उत्तर मिलेगा पॉइंट चार आठ छः। तो क्या मिला, पॉइंट चार आठ छः। तो आपको जो बेंजीन है उस बेंजीन की आपको मोल बिन मिली पॉइंट चार आठ छः। अब अपन निकालेंगे <coughs> टोलुइन की मोल बिन। तो गाइस देखो टोलुइन की मोल बिन कैसे निकालते हैं। तो आपके कोई भी विलयन होता है उस विलयन के अंदर आपके दो भाग होते हैं, एक तो विलय और एक विलायक। जैसे यहाँ पर है बेंजीन और टोलुइन। तो बेंजीन के मोल अंश प्लस टोलुइन के मोल अंश दोनों का जो योग होता है वो होता है एक। तो अपन यहाँ लिख रहे हैं कि X B plus X T बराबर क्या होता है एक। अब आपको एक्स बी तो पता है तो वो उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस में चला जाएगा, तो एक्स टी का मान मिल जाएगा। तो एक्स टी बराबर वन माइनस एक्स बी, तो आपके एक्स टी बराबर वन माइनस पॉइंट चार आठ छः। तो गाइज इसमें अपन माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा चार एक और आपके पाँच पॉइंट पाँच एक चार, पॉइंट पाँच एक चार। ये क्या मिला आपको, एक्स टी बोले तो टोलुइन का मोल अंश। अब गाइज यहाँ से अपन क्या करेंगे, आपके सबसे पहले तो ये निकालेंगे पी बी, ठीक है। तो पी बी क्या निकलेगा कि पी बी बराबर पी बी बराबर P B zero X B, ठीक है। तो गाइज देखो P B zero, P B zero का मान कितना है पचास पॉइंट इकहत्तर, पचास पॉइंट इकहत्तर into X B, X B का मान कितना मिला पॉइंट चार आठ छः, ठीक है। तो गाइज पचास पॉइंट इकहत्तर को पॉइंट चार आठ छः से गुणा करेंगे तो अपन को उत्तर मिलेगा चौबीस पॉइंट पैंसठ। तो बराबर करके अपन लिख रहे हैं चौबीस पॉइंट पैंसठ, तो ये क्या हो जाएगा आपके M M of H G, ठीक है। तो ये तो मिल गया आपको पी बी का मान। अब आपको देखो यहाँ पर पी बी का मान मिल गया, वाई बी निकालना है और पी टोटल, अब अब देखो पी टोटल यहाँ से निकलेगा, पी टोटल बराबर, अब अपन क्या करेंगे पी टोटल निकालेंगे। तो पी टोटल बराबर, पी टोटल बराबर, पी टोटल का सूत्र ये लिखेंगे अपन P B zero X B, P B zero X B plus P T zero X T. तो गाइस देखो पी टोटल बराबर, अब P B zero X B, P B zero X B का मान तो अपन को ये मिला चौबीस पॉइंट पैंसठ, plus P T zero, P T zero का मान ये है बत्तीस पॉइंट जीरो छः इंटू एक्स टी। अब एक्स टी का मान अपन ने ये निकाला था पॉइंट पाँच एक चार, पॉइंट पाँच एक चार, तो पी टोटल बराबर, पी टोटल बराबर चौबीस पॉइंट पैंसठ प्लस बत्तीस पॉइंट जीरो छः इंटू पॉइंट पाँच एक चार को जब गुणा करेंगे तो यहाँ पर उत्तर मिलेगा सोलह पॉइंट अड़तालीस, तो यहाँ लिखेंगे सोलह पॉइंट अड़तालीस। तो अब गाइज क्या करेंगे, चौबीस पॉइंट पैंसठ प्लस सोलह पॉइंट अड़तालीस दोनों को जोड़ेंगे, तो जोड़ने पर आपको उत्तर मिलेगा आठ पाँच तेरह, पाँच छः ग्यारह, सात चार ग्यारह, दो और दो चार, इकतालीस पॉइंट तेरह एम एम ऑफ एस जी। ठीक है, तो ये आपको मिल गया पी टोटल। तो गाइज आपको पी टोटल मिल गया और आपको क्या मिल गया, पी बी मिल गया। तो यहाँ से क्या मिल जाएगा आपके वाई बी मिल जाएगा। तो अपन बोलेंगे पी बी, पी बी बराबर वाई बी पी टोटल से, तो वाई बी बराबर ये इसके नीचे आ जाएगा, तो पी बी बटा पी टोटल। तो पी बी, पी बी का मान कितना मिला यहाँ पर चौबीस पॉइंट पैंसठ बटा ये मिला आपको पी टोटल इकतालीस पॉइंट तेरह, इकतालीस पॉइंट तेरह। तो गाइज चौबीस पॉइंट पैंसठ में इकतालीस पॉइंट तेरह का जब भाग देंगे तो आपको अंतिम उत्तर मिलेगा पॉइंट पाँच नौ, पॉइंट पाँच नौ। और गाइज इसको अपन राउंड फिगर में लिख देंगे पॉइंट छः। ठीक है, तो गाइज इस तरह से अपन क्या करेंगे, जो बेंजीन है उस बेंजीन की वाष्प अवस्था में अपन मोल अंश निकालते हैं। धन्यवाद।